हलो वेलकम टो अभी मन्यू आईएस माई नेम इज एमे सुसेन और आज हमारे साथ हैं आशीज देशवाल जिन्होंने हर्याना स्विल सर्वीशिस में करना चाहूंगा सबसे पहले तो मैं गरेत जहुंगा अशीज देशवाल से कि तरफ से करना चाहूंगा अगर अशिदेशवाल का जिनका अशिदेशवाल के स्रेक्शन के लिए ठीक है तो कॉंग्राचुलेशन साथी तो आशे सबसे पहरे तो यह बताए कि जब आपने रिजल्ट देखा था तो उस टाइम आपको कैसा लगा था या फिर अपने घर पर बताया तो क्या मतलब किस टाइप से आपकी रियक्शन क्या था मैं घर पर ही था जब रिजल्ट आया तो मेरी वाइफ ने मुझे बताया कि रिजल्ट आ गया है तो मैंने उसमें लिस्ट में अपने मार्क्स चेक किये मैंने और बच्चों के देखे सो इनीशली मुझे लगा कि क्या पता ना हुआ हूँ मतलब और यू नेवर नो कि किसने क्यों कि पहले दिन माक्षीट माक्स की लिस्ट आई थी वो फिर सिक्स को जब कन्फर्म हुआ कि मेरा रोलंबर टूएट जिरो फाइव था तो वो जब मैंने एक्सी एक्जिक्यूटिव में देखा कि हां मेरा रोलंबर है मैंने उससे पह और आप मतलब का अपने बारे में कुछ बताइए कि कहां से बिलॉंग करते हो आपके एजुकेशन कालिफिकेशन क्या है अज्बिलॉंग ही बड़ांग टू र пад त्र तॉ म में फर्स्त क्रास में तरह दून चला गया था पढ़ने एक होस्टल में तो मने फर्स्त क में होस्टल में पढ पिरीर व invasive to 10 मैंने बालभारती स्कूल बहादर गड़ मैं मैंे 10 वहाँ से कि 11 और 12 पे sparkling तो मेरी तो अलग ही पार्ट शुरुवा लाइफ का तब मैंने एक बर 2014 वाला है आपक दिया था बर्त इन ता बिलाइ फिस्कली इव लिटेकन अबक बटाइ श्ट्रगल्ड विल थैं 2018 i entered my PGI थे मुंझें थे जनल मेज एक एंटनल मेड़े से में सब्सक्राइब 21 में complete हुए थी जब यह पॉम्स अप्लाई किये थे तो देट वस देन आई 2021 में आई फुल टाइम इस्टार्ट प्रिपेरिंग फर सिवल सर्विसेश देन अब यह एक बार तो यह एग्जाम हट के फिर दुबार 2022 में हुआ और फिर देने गॉट थू प्रिलिम्स मेरे प्रि और काफी मतलब रेलेवेंट वैसे वाला था कि न्यूजपेपर से बहुत क्वेसे लगा कि न्यूजपेपर वाले क्वेसे तो तो देन पो प्रि हुआ एंड था तो अगें वह मेंस वागें चैलेंज वह चार एक्जाम से पता नहीं था कि पहली बार ऐसा पैटर्न हो रहा क्या कि मैंस में में इस साल के बारे में mettre hai लूजब करें मैं ono में बडा रहा हुआ है क्यों बस्क्राइब निंपर स्टाइक पोर्षिन स्टाइव और ट्रम जोग्रफी पॉल साइंस, इकोनोमिक्स, इवन सोशालेजी या आप इसकतों की गवर्नेंस वाला जो पॉलिटी वाला आस्पेक्ट है, तो यह जो स्टैटिक पॉर्शन है, यह हर जग है रेलेवेंट भी रहा और मोर और लेस NCRT औरींटेड मिरेको लगा कि NCRT रेलेवेंट पॉर्शन है, जो मतलब जो मेंस अब वो दिया था, तो वो क्वेस्चन की प्रैक्टिस होगी थी, कि 10 मारकर और 15 मारकर, तो वो सेम पैटरन आना था, यहां HCS का पुराना आएगा जो 3 मारकर, 7 मारकर वो वाला पैटरन था, तो मैंने मतलब तब मैंने अभी मनु की टेस्ट सीरीज मेंस वाली ली थी, मैं उसका स्टूडेंट सा मैंने सारे टेस्ट लगाए थे, तो मतलब मेंस वो UPC वाला हो चुका था, और मैं इसके उसमें था तो अब वो हर्याना relevant questions और current की questions और वो सारा questions तो trace हो रहे थे, बट उनका size नहीं पता था, कि exactly वो कितने page पे और कितने marker आएंगे, तो फिर वो UPC pattern निकला कि 6 marker और 14 marker थे, तो 60 140 और 200 का total बना थे, बट उसमें मैं अच्छली यह कहना चाहरा था था, कि तीन question जो international relation के थे कि इंडो-चाइना पे question था, गल्वान के बाद क्या हुआ, और रशिया-उक्रेन वर पे question था, उसके manifestations, और श्री-लंकन क्राइसिस के manifestations, तो actually 20 में से 3 वो थे, जो मतलब ऐसा था कि वो expected यह था कि हर्याना specific आएगा, बट वो एकदम UPC level कहलो आप उसको कि उस level का question कि आए इस लेवल के लो तो फिर सर्व भगवान के रहा से वो हुआ, तो फिर इंटर्व्यू का वो पता चला कि चलो इंटर्व्यू है फोर्थ को इंटर्व्यू हुआ, तो उसमें फिर अंगेन वो प्रोसीजन आइटिंग अब बच्चे फैमिलियर हो गये बट वो एकदम अंदर ज पहली बार था और मेरा फॉर्थ को था तो मेरे यूपेसी वाला हुआ नहीं था तो कोई कंपैरिजन के लिए मेरे पास एक्च्छल उथा नहीं कि कैसा होगा वो बिलकुल ही नया एक्सपिरियंस था वो फिर इन्होंने फिफ्ट को शाम को लिश्ट में आ गया था और फिर हां लेंदी पेपर को मतलब सेस्के लिए जो तीन घंटे में खंटम करना था और प्रेपर भी बहुत लेंदी तो उसके लिए क्या आपने सर वही मैंने सिर्फ एक अभी मन्नू की हैं स्वाली टेस्ट सीरीज उसमें ट्वेल्व टेस्ट थे या नहीं साथा सिक्स्टीन टेस्ट थे उनमें से दस शायद सब्जेक्ट के थे और कुछ लैंगविज के थे ऐसा था कुछ फुल सलेबस दो फुल सलेबस थे चार पर फॉर्मली अटेंट करके अप्लोड में तो बट मतलब यह की टेस्ट शीरीज दी मेंस यूपसी वाला खतम हुआ था एक सितंबर चब्विस को और एक नवंबर को यह खतम हुए था एक ही महीने का टाइम था ओक्तोबर को वह खतम हुए और नवंबर को यह तो एक महीन को टेस्सीरीज वाली आंसर आइटिंग प्रक्टिस की और वो मेरे बहुत काम आई बिल्कुल मतलब ऑनश लेको उसमें वह बात नहीं मेरे बहुत काम आई अगर मैंने टेस्सीरीज ना दी होती है और मैं बिना टेस्सीरीज दिये वैसे पड़ रहा होता तो आइडूंट ूसको भरने कि कोशिश करना ही एक ऐसा काम ओगया था कि नई-दैब 3-2 वाले इतना लगाना है और शोटे ah कर दिया तो इसने कम टाइम में मतलब बहुत सारे बच्चे पैनिक हो जाते हैं तो आपने कैसे अपने आपको सम्हाला और क्वेशन किया इंटेव्यू का सो सर अगेन मतलब को तब यहीं थी कि हरिआना का बोड़ा तो क्या हरियाना स्पेसिफिक पूछेंगे यहोगा नहीं होगा तो कैसा मैंने तो मतलब फिर मॉक तो मैंने अभी मनु का दिया था एक मॉक मैंने और दिया था था जाग और अधर दिन डाट सरस वो यह वाली सारी सब्सक्राइब के लिए तो बहुत रेलेवेंट थी तो मिश्टरी तो वो तो होने के बाद समझ में आए कि चलो टीक वादा जब तक मार्स निया तब तक इतनी मिश्टरी तो थी है कि कितने मार्स आएंगे में इंटर्वी में सब्सक्राइब करेंगे क्या हो गलत होगा बट देंगे तो इसको कितना वैल्यू करेंगे क्या हो गलत होगा जब देन एक बात करेंगे इंटर्वी जब पैनल आप गये थे उस टाइम गटना या फिर कोछ इंसेडेंट जोब शेयर करना चाहा हो आँगे जब तो मतलब अश्ड़ाब कर दो कि आ थे इंटर्वी अटनेशन एंट रहा इंड़ा गया तो वह तो इसा था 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 एक कई रहा एक बिल्दिंग में हुगा तो और जबाद को ऑख fortो है रखाथ तो ईटर्वेंट तो ऊबिल्दिंगर cancli ज्य Pea we स의 फूंड रच तो मैं सब गया था रचाहा चाहा सब काम होते हैं जैसे की 2023 का नोटिफिकेशन आ गया है बहुत जल्दी उन्होंने निकाला लिए तो आने वाले एस्पेरेंट्स को अगर कोई आप संदेज देना चाहते हो कोई मैसेज देना चाहते हो यह सब्सक्राइब बाकिये एस्पेरेंट्स के लिए मतलब बन आई वु यूर बेस्ट सेकेंड आई वुट से कि प्लीज मतलब एक टैस्ट जरूर दो प्रिकोज बहुत जरूरी है खुद को एवालुएट करना बहुत जादा जरूरी है अपने नोट्स जरूर अच्छे प्रिपैर करो टॉपिक वाइस प्रिपैर करो जैसे प्रिलिम्प का तो मतलब ऐसे वह च्छे टॉपिक टाइप से बन गए तो यूशुड है अट लिस्ट लाइक टू थ्री रिजिस्टर विच यूव मतलब लिश्ट ऑप लिए प्रिसाइज नोट्स वैसा मैनेज करना कि नोट्स आपके प्रिसाइज निया तो वह गलत हो जाता है तो दूस वोड़ा गांधी करके एक मैच दा फॉलोईंग था और एक क्वेस्टन था कि उन्होंने कहां कुट इंडिया मूपिश किया तो उसका आंसर वह बन रहा था तो वह मेरा जैसे संसर टीवी की वज़े से सही हुआ था संसर टीवी की शौट वीडियो जाती है तो उसमें वह आज के दिन करके टुड़े इन हिस्टरी करके सीरीज होती है जिसमें दो ही मिनट की विडियो होती है तो मतलब मेरा कहने का पॉइंट ही है कि उस टाइट की एक चीज जो आप डेली फॉलोव करो करेंट के लिए वह करो और निउस पेपर एक निउस पेपर मस्ट है आपको पॉर्शन होता है एकॉनमी का और एडिटोरियल में ओपीनियन वाला जो कि यह दो पेज तो मेरे खाल में बहुत रेलेवेंट हो जाते हैं तो मतलब वैसे कि न्यूस पेपर स्टाटिक के नोट्स और एक करंट का कुछ ऐसी एक्टिविटी जो आप डेली फॉलो कर रहे हो कि अपने अपना किम्ती वक्त हमें निकाल के दिया और आप बताए वह आई होप जो आने वाले एस्पेंट्स हैं उनको मदद मिलेंगे और बहुत सारे ऐसे चीजें भी बताए आपने जिससे बहुत सारी मदद मिल सकते हैं तो टाइम निकालने के लिए थैंक्यू एंड झालकती खर बतादस्ट्ट्टर्स्टर्स